नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? Operation Thunderbolt, क्या कंटेक्स्ट है यहाँ पे आपके साथ operation Thunderbolt डिस्कस करने का? तो देखिए, लगभग दो दिन पहले the commando turn prime minister Benjamin Netanyahu के बारे में मैंने आपसे बात की थी। Benjamin Netanyahu almost prime minister की कुर्सी खो रहे हैं इसराइल में, इसके रिस्पेक्ट में मैंने एक वीडियो बनाई थी। और इनके बड़े भाई जोनाथन नेतन्याहू, जोनाथन नेतन्याहू की मृत्यु हो गई थी लगभग 1976 की घटना है, और उसके बाद से ही बेंजामिन नेतन्याहू का जो कैरियर है वो बहुत जबरदस्त तरीके से ऊपर उठा है इसराइल में। 2009 से लेके अब तक ये सबसे लंबे सर्व करने वाले इसराइल के प्राइम मिनिस्टर हैं। तो अभी इस रिस्पेक्ट में उनके बड़े भाई ने ऐसा क्या किया था और कौन सी वो घटना थी जहां पे नेतन्याहू फैमिली बहुत ज्यादा फेमस हो गई थी, उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। और वही है ये operation Thunderbolt. Operation Thunderbolt पे क्या हॉस्टेज सिचुएशन हुई थी? तो उस समय पे हुआ यह था कि 27 जून 1976 को एक एयर फ्रांस कंपनी का प्लेन वो तेल अवीव से उड़ के पेरिस जा रहा था। तेल अवीव आपको पता है इसराइल में। इसको हाईजैक किया गया। हाईजैक करने के बाद इसको लिबिया लेके आया जाया, लिबिया में इसमें तेल भरा गया, उसको फिर फाइनली युगांडा लेके गए। और युगांडा में एक बॉस बैठा था जिसका नाम था इदी अमीन। इदी अमीन युगांडा का डिक्टेटर था और बहुत सारे लोगों को मारने का इल्जाम है इदी अमीन के ऊपर। डिक्टेटर्स किस प्रकार से राज करते हैं ये आप सबको पता है। इदी अमीन के बारे में एक पिक्चर भी बनी है, the last king of Scotland. Last king of Scotland में आप देखोगे कि ये पर्टिकुलर डॉक्टर होता है जिसको इदी अमीन बहुत पसंद करता होता है और बाद में इसी डॉक्टर को इदी अमीन मारना चाहता है, किसी तरीके से बच के बाहर जाता है। और ये जो बच के भागता है ना, ये ऑपरेशन Entebbe के दम पे बच के भागता है, ऐसा पिक्चर में दिखाया गया। अभी पिक्चर एक फिक्शनल मूवी है, लेकिन मैं बोलूंगा कि इस प्रकार की मूवीज जरूर देखा करिए। थोड़ी सी थ्रिलर होती है, थोड़ी अलग ही होती है इस प्रकार की मूवीज। तो यदि हमें एक ऐसा टायरेंट था जो कि कहीं ना कहीं कहते हैं ना धर्म के नाम पे किसी और धर्म के लोगों को दबा के होके ना, मतलब पूरी चीजें गड़बड़ कर देना। जैसे फॉर एग्जाम्पल अभी पैलेस्टीनियन कॉज के लिए आप एक एरोप्लेन को हाईजैक कर रहे हो और एरोप्लेन को हाईजैक करके आप किस देश में लेके जाओगे, तो कोई पागल जो नेता होगा उस देश का, जो कोई पागल लीडर होगा उस देश का, वही इस बात की परमिशन देगा कि ठीक है भाई तुम एक हाईजैक प्लेन को हमारे देश में लेके आ जाओ। तो चार हाईजैकर्स ने इस प्लेन को हाईजैक किया। इस प्लेन में लगभग 248 पैसेंजर्स थे और इसको लेके गए Entebbe एयरपोर्ट युगांडा में। और Entebbe एयरपोर्ट के लगभग डेढ़ से दो किलोमीटर दूर एक पुरानी टर्मिनल बिल्डिंग थी जो पहले एयरपोर्ट में इस्तेमाल होती थी, अब नहीं इस्तेमाल होती थी। वहां पे जाके इन हाईजैक पैसेंजर्स को बंद कर दिया। इनकी डिमांड क्या थी? पांच मिलियन डॉलर्स और 43 प्रो पैलेस्टीनियन प्रिजनर्स को छोड़ो। आपको पता है इसराइल और पैलेस्टीनियन में लफड़ा है, आज का लफड़ा नहीं जाने कब से चल रहा है। और पैलेस्टीन के साथ के कुछ लोगों को इसराइल की जेलों में बंद करके रखा गया था। 53 प्रो पैलेस्टीनियन प्रिजनर्स को छोड़ने की बात कर रहे थे, जिसमें 40 तो इसराइल के अंदर ही बंद थे।
अब इस रिस्पेक्ट में गवर्नमेंट ऑफ इसराइल के ऊपर प्रेशर आ गया, क्योंकि ज्यादातर यहाँ पे जो पैसेंजर्स थे वो इसराइल के ही थे। अब इसराइल में प्राइम मिनिस्टर इज़ाक राबिन ये अपने अपोजिशन के मेंबर शिमोन पेरेस के साथ बैठ के बातचीत कर रहे हैं, वहाँ पे सोच रहे हैं। अब देखिए, इसराइल जैसी कंट्रीज अपने आप को कमजोर नहीं दिखा सकती। इंडिया का जब प्लेन हाईजैक किया तो हमने बहुत सारे टेररिस्ट को छोड़ दिया, लेकिन इसराइल जैसी कंट्रीज कभी टेररिस्ट नहीं छोड़ती। तो उन्होंने क्या बोला, उन्होंने बोला मिलिट्री सॉल्यूशन करेंगे इसका, मतलब कि अपनी मिलिट्री को भेज के इन पैसेंजर्स को छुड़ा के लाएँगे। अब अपने आप में कितनी बड़ी बात है, अगर आप नक्शा देखोगे तो यहाँ पे आपको नजर आ रहा है इसराइल, ऊपर ये आपको तेल अवीव दिख रहा है। अभी तेल अवीव से नीचे गए तो सिनाई पेनिनसुला है इजिप्ट का, उसके बाद आप आओगे सूडान, फिर इथोपिया, फिर भाई जिबूती, ओके। तो मतलब आप देख सकते हो कि बहुत ही मतलब बड़ा रास्ता है। और चूँकि युगांडा एक लैंडलॉक कंट्री है, युगांडा समुंदर के साथ एक्सेस नहीं बनाता है, तो कोई एक ऐसी कंट्री जो कि युगांडा के साथ बाउंड्री बना रही है उसके सपोर्ट चाहिए इस समय पे इसराइल को। ये सपोर्ट इनको मिला केनिया की तरफ से। आप बाद में देखोगे जब ये ऑपरेशन खत्म हो जाएगा ना और ये लोग हॉस्टेजेस को छुड़ा के ले जाएँगे इसराइल वाले, तो केनिया के बहुत सारे लोग जो कि उस समय पे युगांडा के अंदर काम कर रहे थे उनको मारने का ऑर्डर दे देगा ईदी अमीन, और बहुत सारे लोगों को मार भी दिया जाएगा। आप देखो युगांडा और केनिया की बाउंड्री लगती है, तो नेचुरली जिन कंट्रीज की बाउंड्री लगती है अगर रिश्ते बहुत ज्यादा खराब ना हो तो उन कंट्रीज के लोग दूसरी कंट्री में जाके काम करते हैं। अभी इंडिया नेपाल है, नेपाल के बहुत सारे लोग इंडिया में आके काम करते हैं। तो कल की डेट में नेपाल वाले इंडिया की कुछ अगेंस्ट बोल दे तो क्या इंडिया में ऑर्डर इशू हो जाएगा कि नेपाली सारे लोगों को गोली मार दो? ये हुआ यहाँ पे। जब केनिया की मदद से इसराइल इन हॉस्टेजेस को छुड़ा के ले गया तो युगांडा के ईदी अमीन ने ऑर्डर किया कि केनिया के जितने भी लोग काम कर रहे हैं ना युगांडा के अंदर सबको गोली मार दो। मतलब इस प्रकार का वो सनकी टाइप का शासक था उस समय पे, उसकी कोई एथिक्स नहीं थे, कोई भी उसका सोचने का तरीका नहीं था, कोई उसकी ग्लोबल रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं थी। तो हुआ यहाँ पे ये कि चार हाईजैकर्स ने इस प्लेन को हाईजैक किया, उसको Entebbe लेके आए, वहाँ पे उनको चार हाईजैकर्स और मिले और उन्होंने फॉर्मर एयरपोर्ट बिल्डिंग उनको बंद कर दिया। युगांडन प्रेसिडेंट ईदी अमीन ने इनका स्वागत किया। ये जो ईदी अमीन था ये रोज इन हॉस्टेजेस से मिलने जाता था और उनको जाके बोलता था कि हम आपको पूरी तरीके से बचाने की कोशिश कर रहे हैं। पता नहीं शायद ऐसे बंद हॉस्टेजेस को देख के उसको खुशी मिल रही हो, जो भी हो। तब आप देखोगे कि 28 जून को यह बोला गया कि हम डेडलाइन रख रहे हैं 1 जुलाई, 1 जुलाई 1976 तक हमारी डिमांड पूरी करो, नहीं तो हम सबको मारना शुरू कर देंगे। बाद में जब निगोशिएशन करने लगी इसराइल की सरकार, तब इनको लगा कि भाई थोड़ा और समय देना चाहिए, तो उन्होंने डेडलाइन को 4 जुलाई 1976 कर दिया। इनकी डिमांड क्या थी कि 5 मिलियन डॉलर्स दो और 53 पैलेस्टीनियन और प्रो पैलेस्टीनियन मिलिटेंट्स को छोड़ो, जिसमें से 40 तो इसराइल के अंदर ही बंद थे। तो जो मेन यहाँ पे डिसीजन लेना था वो एक्चुअली में इसराइल को लेना था, क्योंकि इसराइल के पास ही ये सारे के सारे हॉस्टेजेस हैं यहाँ पे। अब आप देखोगे कि 30 जून को इन हाईजैकर्स ने 48 हॉस्टेजेस को छोड़ दिया। एक्चुअली में जब ये हॉस्टेजेस वहाँ पहुँचे थे ना, इंटरनेशनल प्रेशर भी आने लगा, कुछ फ्रांस के भी नागरिक थे यहाँ पे। तो आप देखोगे कि वो लोग जो कि बूढ़े थे, जिनकी थोड़ी बहुत तबीयत खराब थी, फिर वो लेडीज जिनके पास बच्चे थे, इन लोगों को सेग्रीगेट करने लगे ये हॉस्टेजेस, ये बेसिकली टेररिस्ट। और इन लोगों ने क्या किया कि भाई वो लोग जो इसराइल के हैं उनको तो अलग रखा, मतलब इसराइल वालों को बंद करके रखा, चाहे औरत हो चाहे आदमी हो चाहे बूढ़ा हो कोई भी हो। हाँ, किसी दूसरे देश के हो और औरत है अपने बच्चे के साथ या फिर कोई बूढ़ा आदमी है तो उसको इन लोगों ने छोड़ दिया। पहले 48 हॉस्टेजेस को छोड़ा, उसके बाद लगभग 100 हॉस्टेजेस को इन्होंने और यहाँ पे छोड़ा। फाइनली इन हॉस्टेजेस को छोड़ने के बाद लगभग 106 हॉस्टेजेस बचेंगे और इन 106 हॉस्टेजेस में से 12 हॉस्टेजेस तो क्रू थे एयर फ्रांस क्रू, मतलब जो एक क्रू होता है ना एक प्लेन के अंदर जो एयर हॉस्टेसेस जो प्लेन उड़ाने वाले लोग होते हैं, तो उन्होंने वापस जाने से मना कर दिया। एक क्रू का तो भाई देखिए वर्क स्टेशन होता है, तो उनके तो एथिक्स के साथ जुड़ा हुआ होता है, उनकी सबसे पहले रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, तो उन्होंने एथिक्स के बेसिस पर कहा कि भाई हम नहीं जाएंगे। तो अब 106 हॉस्टेजेस बचे, जिसमें से 12 मेंबर्स थे एयर फ्रांस के क्रू, तो बचे कितने, लगभग आप कह सकते हो 94। उस 94 में से 10 यंग, अ, कह सकते हो फ्रेंच पैसेंजर्स थे और लगभग 84 इजरायलीज थे, 84 यहाँ पे इजरायलीज थे। अब ये जो लोग छूट के वापस चले गए, इन्होंने जाके बताया होगा इजरायली डिफेंस फोर्सेस को कि भाई कहाँ पे छुपा के रखा है इन हॉस्टेजेस को, क्योंकि ये जान पाना कि भाई हॉस्टेजेस को कहाँ छुपा के रखना है, ये अपने आप में ही एक बड़ी बात थी। हालांकि इसराइल के यूएस के साथ अच्छे रिश्ते हैं और इनकी ही ज़्यादातर मेजर कंपनीज दुनिया भर में कंस्ट्रक्शन कर रही थी, और ये जो एयरपोर्ट था जहाँ पे ये सारा काम हो रहा था, इस एयरपोर्ट का नक्शा यूएस के माध्यम से इसराइल को कहीं ना कहीं मिल गया था। ये भी बोला जाता है कि ये जो एयरपोर्ट था युगांडा का Entebbe एयरपोर्ट, इसको एक इजरायली कंपनी ने बनाया था। तो वो सब एक चलिए एक अलग चीज़ है, उसमें ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना। अब आप देखोगे यहाँ पे कि इसराइल के दिमाग में क्लियर था कि हमको मिलिट्री सॉल्यूशन करना पड़ेगा, हम किसी भी टेररिस्ट को छोड़ नहीं सकते। इस रिस्पेक्ट में आप देखोगे कि ईदी अमीन के साथ बहुत बार निगोशिएशंस हुए, फोन पे आया ईदी अमीन, बातचीत होने लगी, डेडलाइन रखी गई 4 जुलाई। ये से 3 से 4 दिन का जो एक्स्ट्रा टाइम मिला ना इजरायली फोर्सेस को, यहाँ पे इन्होंने पूरी की पूरी प्लानिंग करी। और 3 जुलाई शाम को 6:30 बजे इजरायली कैबिनेट ने बोला कि ठीक है भाई, हम अलाउ कर रहे हैं एक रेस्क्यू मिशन, इन लोगों को जाके छुड़ा के लेके आओ। मेजर जनरल एडम और ब्रिगेडियर जनरल डैम शरोम को इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई। ये लोग हेडक्वार्टर्स में बैठ के हर चीज को कोऑर्डिनेट कर रहे थे। इजरायली डिफेंस फोर्सेस का एक जत्था उड़ा जिसमें 190 कमांडोज थे, 10 व्हीकल्स थे और सबको 4 एरोप्लेन्स में जा रहा था। इन 4 एरोप्लेन्स में अच्छी खासी जगह बचा के रखी गई थी ताकि सारे हॉस्टेजेस को वापस लेके आया जा सके। Entebbe एयरपोर्ट पे रात में उतरना काफी मुश्किल था, क्योंकि भाई लाइट जल रही है कि नहीं जल रही है। फॉर्चुनेटली शायद पहले प्लेन के लिए लाइट जल रही थी, बाद के प्लेन्स के लिए उन्होंने बत्तियां वगैरह लगा दी थी। और एक बड़ा जबरदस्त था इन्होंने दिमाग लगाया, क्या था ना कि जो ईदी अमीन था, ईदी अमीन के पास एक काली मर्सिडीज थी, ठीक है, और उस काली मर्सिडीज के साथ एक और व्हीकल रहता था हमेशा ईदी अमीन के साथ। तो ईदी अमीन ऑब्वियसली बात है Entebbe एयरपोर्ट पे उतरेगा और अपनी कार से व्हीकल निकालेगा और अंदर की तरफ आएगा।
तो इन्होंने क्या किया कि ईदी अमीन के व्हीकल जैसा ही व्हीकल उस कार के मतलब उस ट्रांसपोर्टर के अंदर रखा। पहला जो जहाज़ जहाज़ था वो जब जहाज़ नीचे उतरा, उसके अंदर से काली रंग की मर्सिडीज निकली, एक और कार निकली। ये दोनों कारें इसराइल ने कुछ इस प्रकार से बनाई थी कि लगे कि ईदी अमीन आ रहा है। लेकिन ऑब्वियस सी बात है, वहाँ पे युगांडा की फोर्स का एक ऑफिसर था, उसको ये पता था कि ईदी अमीन काली मर्सिडीज नहीं, सफ़ेद मर्सिडीज लेके गया है। तो उसने मर्सिडीज को रोका। अब यहाँ पे जो इस ऑपरेशन का कमांडर था, लेफ्टिनेंट कर्नल yonathanetanyahu, जो बेंजामिन नेतन्याहू के बड़े भाई हैं, इन्होंने बोला कि ये जो युगांडन सेंट्रीज हैं, सेंट्रीज क्या होते हैं? सेंट्रीज वो सोल्जर होता है या वो आदमी होता है जिसको किसी चेक पॉइंट पे प्लेस किया जाता है, किसी भी चीज के एंट्रेंस पे प्लेस किया जाता है। अब ऑब्वियस सी बात है, प्लेन उतरा है, पहला प्लेन उतरा है, उस प्लेन में से दो गाड़ियाँ बाहर निकली, वो दो गाड़ियाँ अंदर की तरफ जा रही हैं। एक सेंट्री को इस बात का डाउट हो गया कि ये ईदी अमीन नहीं है, yonathanetanyahu ने ऑर्डर किया इसको मार दो। तो yonathanetanyahu जिस कार में बैठा था उस कमांडो ने तो गोली नहीं मारी, पीछे से जो कार आ रही थी उसने गोली मार दी। अब यहाँ पे प्रॉब्लम हो गई, जब इन्होंने इन पर्टिकुलर सेंट्रीज को गोली मार दी ना, तब उस समय पे वो जो बिल्डिंग थी, ओल्ड टर्मिनल बिल्डिंग, जहाँ पे हॉस्टेजेस को पकड़ के रखा गया था, उन टेररिस्ट को शायद इस बात की भनक पड़ गई, उनको शायद इस बात का शक हो गया कि भाई ये इजरायली फोर्सेस यहाँ पे आर्म्ड एक्शन कर रही हैं। उस समय पे उन पर्टिकुलर कैप्टर्स को, उन पर्टिकुलर टेररिस्ट के पास एक ऑप्शन था कि वो सारे हॉस्टेजेस को गोली मार सकते थे। ये आप कह सकते हो कि उन्होंने गोली मारी नहीं, वो डर के मारे उन्होंने गोली नहीं मारी, या फिर उन्होंने उनके अंदर कोई ह्यूमिलिटी, मतलब कह सकते हो कि ह्यूमिलिटी का वाला एलिमेंट आ गया, उनको दया आ गई इसलिए उन्होंने गोली नहीं मारी, जो भी हो। ये जो पहले पॉइंट पे गलती हुई थी ना, देखिए पहले से फिक्स प्लान था, गाड़ी बाहर निकलेगी लेकिन ये जो सोल्जर्स होंगे ये किसी को गोली नहीं मारेंगे अनटिल एंड अनलेस ये उस बिल्डिंग में नहीं पहुँच जाते जिस बिल्डिंग में इन हॉस्टेजेस को रखा गया। बिल्डिंग पहुँचने से पहले ही यहाँ पे गोली चल चुकी थी, दो युगांडन सेंट्रीज को मारा जा चुका था और युगांडा के जो वहाँ पे सैनिक तैनात थे, साथ साथ ये जो टेररिस्ट थे उनको ये हवा लग चुकी थी कि ये इजरायली सोल्जर्स पहुँच चुके थे। अब इजरायली सोल्जर्स बहुत तेजी से दौड़े वहाँ बिल्डिंग की तरफ इनको निकालने के लिए, बचाने के लिए, लेकिन ऑब्वियस सी बात है इजरायली सोल्जर्स के दिमाग में भी ये डाउट था कि ये पहले गोली चला चुके हैं तो हो सकता है कि वहाँ सारे हॉस्टेजेस को मार दिया गया हो। फॉर्चुनेटली उस समय तक सारे हॉस्टेजेस को नहीं मारा गया था, हॉस्टेजेस को बचा के लाया गया। आप देख सकते हो 106 हॉस्टेजेस थे, 106 हॉस्टेजेस में 3 हॉस्टेजेस तो क्रॉस फायरिंग में मर गए, एक को तो और मतलब अनफॉर्चुनेटली जो इजरायली फोर्सेज आई थी इसी की गोलियाँ लग गई, वो एक्चुअली में खड़ा हो गया, उसको इन इजरायली फोर्सेस को लगा कि वो कहीं ना कहीं टेररिस्ट के साथ है, उसको गोली पड़ गई। एक कोई लेडी थी, इन लेडी का नाम था डोरा ब्लोच, एक्चुअली में इनको कुछ प्रॉब्लम थी तो इनको हॉस्पिटल लेके जाया गया था, तो ये वहाँ पे थी नहीं। बाद में जब सारा ऑपरेशन खत्म हो गया तब इजरायली फोर्सेस को पता चला कि डोरा ब्लोच तो हॉस्पिटल में है, तो इजरायली फोर्सेस ज्यादा कुछ कर नहीं पाई, वो तो निकल चुके थे। ईदी अमीन वापस आया तो उसने ऑर्डर दिया कि इस लेडी को मार दो, इतनी बूढ़ी सी लेडी वहाँ पे थी उसको ही मार दिया। तो किसी प्रकार के कोई एथिक्स वगैरह तो थे नहीं इन लोगों के अंदर।
बहरहाल यहाँ पे इस डेयरिंग mission के चलते ये ऑपरेशन सक्सेसफुल और कहीं ना कहीं हॉस्टेजेस को छुड़ा के ले गई इजरायली फोर्सेस। लेकिन यहाँ पे छुड़ा के ले जाने की में एक बहुत बड़ी गलती हुई थी, प्लान के अगेंस्ट यहाँ पे कुछ काम हो गए थे। ऐसा कहा जाता है बहुत सोर्सेस के हिसाब से कि लेफ्टिनेंट कर्नल yonathanetanyahu ने यहाँ पे जो गोली चला के मारने का ऑर्डर दिया इन युगांडन सेंट्रीज को, ये ऑर्डर यहाँ पे गलत था, क्योंकि इन लोगों के मरने के चलते ही आप देखोगे कि ये जो युगांडन फोर्सेस थी और वो जो टेररिस्ट थे उनको पहले पता चल गया इजरायली फोर्सेस आ गई हैं। ये तो उन्होंने मारा नहीं हॉस्टेजेस को, नहीं तो उनके पास इनफ टाइम था, वो हॉस्टेजेस को मार सकते थे। अरे यार वहां पे भीड़ पे लोग खड़े हैं, उनकी तरफ मशीन गन घुमा के कितनी देर लगेगी गोली चलाने में, लेकिन फिर भी मारा नहीं। एलिमेंट ऑफ सरप्राइज ये इजरायली फोर्सेस यहाँ पे खो चुकी थी। लेकिन उसके बाद भी आप देखोगे कि हॉस्टेजेस उनको जिंदा मिले, इन हॉस्टेजेस को ये लोग प्लेन तक लेके आए। अब प्लेन में रिफ्यूलिंग भी हो रही थी। रिफ्यूलिंग करते समय दो काम हो रहे थे। एक तो वहां पे मिग 21 फाइटर्स खड़े हुए थे युगांडन एयरफोर्स के, उन मिग 21 फाइटर्स को मार दिया, क्योंकि उन फाइटर्स में ये ताकत थी कि वो वापस उड़ के इनके प्लेनों को उड़ा सकते थे, पहली चीज। दूसरी चीज ये थी जब तक वहां पे रिफ्यूलिंग हो रही थी और जब तक इन सारे हॉस्टेजेस को लेके जाया जा रहा था और प्लेन में भरा जा रहा था, उस समय पे जो वहां पे आप कह सकते हो ना कि क्लॉक टावर टाइप का होता है, जो सिक्योरिटी चेक पोस्ट होती है, जो ऊपर सा एक स्ट्रक्चर बना होता है, जिस स्ट्रक्चर के ऊपर से ये जो युगांडन आर्मी थी उनके लोग गोलियां चला रहे थे। उन गोलियों में आप कहोगे कि चार इजरायली जवान शहीद हो गए और ये जो आपके yonathanetanyahu थे इनको गोली लग गई। जिस पर्टिकुलर टेररिस्ट ने इनको गोली मारी है ना, टेररिस्ट तो नहीं बोलना चाहिए, वो युगांडन आर्मी का पर्सन था, वो ईदी अमीन की फैमिली का ही एक रिलेटिव था। तो वापसी में इन लोगों ने भी गोलियां मारी और रॉकेट लॉन्चर दागे और कहीं ना कहीं आप देखोगे कि भाई युगांडन के बहुत सारे आर्मी के जवान यहाँ पे शहीद हुए हैं। yonathanetanyahu की मृत्यु हो गई, उनको वापस लेके जाया गया। और इसके बाद अब देखोगे जब ईदी अमीन वापस लौट के आया ना, उसको पता चला कि इतना कुछ हो गया है, इनकी नाक के नीचे से ले गए उठा के। तो उस समय पे जो भी सिक्योरिटी के इंचार्ज थे वो अपने ही सोल्जर्स को वहां पे मारने लगे। बारह सोल्जर्स को बुलाया गया, उनको लगा गया कि इजरायलीज के साथ मिले हुए, एक कमरे में बंद किया गया और धड़ाधड़ गोली से मार दिया गया। मतलब कि युगांडा वाले इतने पागल थे कि इनके यहाँ पे इतना कुछ हो गया, उसके बाद भी अपने ही लोगों को मार रहे थे। मतलब किसी प्रकार का वहां पे ये नहीं था कि चलो उनके खिलाफ केस चला दो या उनसे कोई इंक्वायरी कर लो, कुछ नहीं, सीधे कमरे में बंद करके गोली मारना शुरू कर दिया। इस प्रकार की चीजें वहां पे हो रही थी। युगांडन्स का हिसाब बिल्कुल ही मिसमैनेज था, इसलिए इसराइल यहाँ पे आके ये डेयरिंग ऑपरेशन करके यहाँ पे चला गया। अब यहाँ पे yonathanetanyahu ने कुछ गलत डिसीजन जरूर लिए हैं, लेकिन ये बहुत ब्रेव तरीके से यहाँ पे लड़े हैं और इसलिए इनको माना भी जाता है। बट एक इनका डिसीजन गलत था कि भाई इन्होंने ऑर्डर कर दिया कि युगांडन सेंट्रीज को गोली मार दो। उस गोली मारने के चलते आगे टेररिस्ट को पता चल चुका था कि इजरायली फोर्सेज आ गई थी। अगर वो हॉस्टेजेस को मार देते तो ये mission अटर फेलियर हो जाता। आज की डेट में इसराइल की हिस्ट्री में ये mission एक सक्सेस की तरह लिखा हुआ है, ये आज की डेट में सक्सेस की तरह नहीं लिखा होता। Thank you for watching this video friends. एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी आपके साथ डिस्कस कर ली।